अबजेक्स बनाने पर स्पोकन ट्युटारियल में आपका स्वागत है इस ट्युटारियल में हम निम्नक के बारे में सीखेंगे रेफरेंस वेरियेबल्स, अबजेक्ट बनाना और अबजेक्स के लिए मेमरी निर्धारित करना यहां हम उप्योग कर रहे हैं उबन्टु 11.10, JDK 1.6 और Eclipse IDE 3.7.0 इस ट्युटारियल का अनुकरण करने के लिए आपको ग्यात होना चाहिए कि Eclipse का उप्योग करके सामान्य क्लास कैसे बनाएं यदि नहीं तो क्रिपिया स्पोकन ट्युटारियल पर इन विशयों पर उपलब्द स्पोकन ट्युटारियल देखें हम जानते हैं कि Variables और Methods एक साथ मिलकर क्लास के Members बनाते हैं क्लास के Members को एक्सेस करने के लिए हमें क्लास के लिए एक Object बनाने की अवशक्ता है अब देखने हैं कि Object क्या है Object Class का एक Instance है प्रत्यक Object में State और Behavior होता है Human Being Class के उधारन को याद करें जिसकी हमने पिछले ट्युटारियल में चर्चा की है Object इसके State को Fields या Variables में संचित करता है यह Methods के माध्यम से इसके व्यवहार को दर्शाता है अब Reference Variables के बारे में सीखते हैं हम Java में 8 Primitive Data Types के बारे में चानते हैं Primitives के अलावा अन्य सभी Types Objects के लिए Refer होते हैं Variables जो Objects के लिए Refer होते हैं वे Reference Variables होते हैं Student Class पर वापस जाएं जिसे अमने पहले ट्युटारियल में बनाया है अब इस Class से Main Method को हटाएं अब Ctrl और S की इसको एक साथ दबा कर फाइल को सेव करें अब उसी Project में Test Student नामक एक और Class बनाया है मैंने यह पहले ही बना दिया है इस Class में मेरे पास Main Method है अब Main Method के अंदर मैं Student Class का एक Object बनाऊंगा इसके लिए Main Method में टाइप करें student space stud1 equal to new space student opening और closing brackets semicolon इस प्रकार हमने student class का एक Object बनाया है यहां student class का नाम है जिसका Object बनाना है student1 एक reference variable है जो student class के एक Object का जिक्र करता है और new keyword नया Object बनाने के लिए स्थान बनाता है कृपिया जान दें student1 student class का Object नहीं है यह केवल बनाये गए नए Object का reference रखता है अब देखते हैं कि student1 क्या सम्मिलित करता है अथा अगली लाइन में टाइप करें system.out.println brackets और double quotes में stud1 contains space plus stud1 और फिर semicolon अब फाइल teststudent.java को save और run करें हमें निमना output प्राप्त होता है अतर यहां student बनाये गए नए Object के class का नाम है दूसरा भाग बनाये गए नए Object का memory address है हम stud1 का उपयोग करके student class के fields और methods को access कर सकते हैं हम इनके बारे में अगले ट्यूटारियल्स में सीखेंगे अब मैं student का एक नया Object बनाऊंगा अतर मैं टाइप करूंगा student space stud2 equal to new space student opening और closing brackets semicolon अब अगली लाइन टाइप करें system.out.println brackets और double quotes में stud2 contains space plus stud2 और फिर semicolon अब इस फाइल को save और run करें हम यहाँ देख सकते हैं कि stud1 और stud2 दो अलग objects का जिक्र करते हैं अर्थात stud1 और stud2 दो अलग students का जिक्र कर रहे हैं उनके भिन्न रोल नंबर्स और नाम हैं अब हम यहाँ बदलाव कर सकते हैं यहाँ टाइप करें student stud2 equal to stud1 अब इस फाइल को save और run करें हम यहाँ देख सकते हैं कि stud1 और stud2 दोनों समान object का जिक्र कर रहे हैं इसका अर्थ है कि stud1 और stud2 दोनों रोल नंबर्स और नाम के साथ समान student का जिक्र कर रहे हैं अथ इस tutorial में हमने निम्नक के बारे में सीखा reference variables नए operator का उप्योग करके object बनाना और references निर्धारित करना स्वम उल्यांकन के लिए test employee नामक अन्या class बनाएं EMP1 reference variable के साथ employee class का एक object बनाएं spoken tutorial project के बारे में अधिक जानने के लिए इस link पर उपलब्द वीडियो देखें यह spoken tutorial project को सारांचित करता है यदि आपके पास अच्छा bandwidth नहीं है तो आप इसे डाउनलोड करके भी देख सकते हैं spoken tutorial project team spoken tutorials का उप्योग करके कार्याशानाएं भी चलाती है online test pass करने वालों को प्रमान पत्र भी देते हैं अधिक जानकारी के लिए कृपिया contact at the rate spoken-tutorial.org पर लिखें spoken tutorial project talk to a teacher project का हिस्सा है यह भारत सरकार के MHRD के ICT के माध्यम से राष्ट्रिय साक्षरता मिशन द्वारा समर्तित है इस मिशन पर अधिक जानकारी निमन लिंक पर उपलब्द है spoken-tutorial.org slash enemy ict-intro अब हम इस tutorial के अंत में आ गये हैं यह script प्रभाकर द्वारा अनुवादित है मैं यह सुरा बाप से विदा लेता हूँ दन्यवाद